कल्पना कीजिए कि एक पंद्रह साल की लड़की की हालत क्या हो, जो पारिवारिक मतभेदों के कारण केवल तीन सौ रुपए लेकर घर छोड़ देती है। वो घर घर जाकर चाकू और कोस्टर बेचने वाली sales गर्ल बन जाती है। उस उम्र और उस समय उसे वही एकमात्र नौकरी मिल सकती थी। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम Vishnu Agarwal है। मैं आप ही की तरह एक Entrepreneur हूँ। मेरे पास सौ से ज़्यादा प्रमोटर से काम करने का अनुभव है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपका एक, आपके सामने एक सच्ची भारतीय नारी की कहानी बताऊंगा, जिसने अपने धैर्य और दृढ़ संकल्प से एक सफल व्यवसाय बनाया और सफल महिला entrepreneurs के बीच अपना नाम बनाया। उसका नाम chinu kala है और वह Nari Shakti और सफलता की सच्ची मिसाल है। उसका इनिशियल sales का जॉब एक वरदान साबित हुआ, क्योंकि कंपनी प्रत्येक दिन के अंत में बिक्री कमीशन का भुगतान करती थी। इससे उसकी बुनियादी जरूरतों का को पूरा करने में मदद मिलती थी। चीनू ने 2004 में शादी की और 2006 में ग्लैडरक्स मिसेस इंडिया में भाग लिया, जहां वो फाइनलिस्ट में शामिल थी। इस घटना ने उन्हें फैशन में गहनों का महत्व सिखाया और बताया कि कैसे एक अच्छा आभूषण किसी व्यक्ति का संपूर्ण रूप को निखार सकता है। है ना अनोखी कहानी दोस्तों। उन्होंने व्यापार के लिए अपने स्वभाव को आभूषणों के प्रति अपने प्यार के साथ जोड़ा और वर्ष 2014 में अपने स्वयं के आभूषण ब्रांड रूबेंस एसेसरीज को क्यूरेट किया। उसके दिमाग में एक विचार के रूप में जो शुरू हुआ था वह वास्तव में एक पूर्ण आभूषण व्यवसाय के रूप में हुआ। एक मॉल में एक स्टोर से चीनू ने ग्राहकों को ग्राहकों की संतुष्टि और डिजाइन में नवीनता और रचनात्मकता के लिए अपना व्यवसाय बढ़ाया। रूबेंस एसेसरीज ने 2014 में 12 लाख रुपए की वार्षिक बिक्री के साथ शुरुआत की थी और 2018-19 में 7 करोड़ रुपए के माल की बिक्री की। 2021 तक पूरे भारत में भारत के बाजारों में प्रवेश करने का लक्ष्य रखते हुए रूबन एसेसरीज एक्सेसरीज 2024 तक 100 करोड़ रुपए का राजस्व प्राप्त करने का महत्वाकांक्षी लक्ष्य की ओर अग्रसर है। चीनू ने फैशन को आम उपभोक्ता की पहुंच में ला दिया। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि उनकी कहानी धैर्य, दृढ़ संकल्प और कभी पीछे नहीं हटने की है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस तरह के और वीडियो के लिए कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही मेरे चैनल को बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब करें। तो आज यहीं तक दोस्तों, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।